नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। रेल विद्युतीकरण का कार्य धीरे धीरे अब काठगोदाम की दिशा में बढ़ रहा है। सामने है लालकुआं जंक्शन की दिशा। आज के वीडियो में हम नज़र डालेंगे जो भोजीपुरा जंक्शन से एक्सक्लूडिंग काठगोदाम तक रेल विद्युतीकरण का कार्य होना है और कार्य बहुत तेज़ी के साथ चल रहा है। इरकॉन कंपनी ये कार्य करा रही है। इसमें अब हल्दू चौड़ के निकट यानी कि लालकुआं जंक्शन से आगे हल्द्वानी की दिशा में काठगोदाम की दिशा में ब्रैकेट्स लगाने का काम भी शुरू हो गया है और बहुत तेज़ी के साथ जो मास्ट इरेक्ट कर लिए गए हैं, 90 डिग्री पर सेट कर लिए गए हैं, उसमें अब ब्रैकेट्स लगाने का काम यहाँ पर देखिए कर लिया गया है, जिसकी झलक हम आपको दिखा रहे हैं। ये वीडियो भेजा है प्रतीक मिश्रा ने हल्दू चौड़ से और यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से ट्रैक के किनारे जो मास्ट सेट कर लिए गए थे उसमें अब ब्रैकेट्स लग गए हैं और सेक्शन अब वायरिंग के लिए बिल्कुल तैयार हो गया है और उम्मीद की जा रही है कि बहुत जल्द वायरिंग का काम भी भोजीपुरा काठगोदाम सेक्शन पर शुरू हो जाएगा। बहेड़ी में बहुत तेज़ी से कार्य चल रहा है। फाउंडेशन में वहाँ पर कुछ मास्ट डाले जाने रह गए थे, अभी बहेड़ी स्टेशन हमारा बचा था। उसके बाद आगे हम अगर किच्छा और पंतनगर की बात करें तो वहाँ तक काफ़ी तेज़ी से मास्ट लगा लिए गए हैं। बहुत जल्द हम आपको लालकुआं जंक्शन से भी अपडेट देने की कोशिश करेंगे, वहाँ पर क्या कुछ ताज़ा स्थिति है उसको दिखाने की कोशिश करेंगे। बहरहाल यहाँ पर हल्द्वानी की दिशा में अभी हल्द्वानी स्टेशन पर भी फाउंडेशंस बहुत तेज़ी से बनाई जा रही हैं और कुछ ही सप्ताह में हम कह सकते हैं वहाँ पर भी हल्द्वानी स्टेशन की और काठगोदाम की तस्वीर एकदम बदल जाएगी। ये अब हम चल रहे हैं हल्द्वानी की दिशा में। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मास्ट है, देखिए नज़दीक से हम आपको दिखा रहे हैं, ब्रैकेट आपको ऊपर दिख रहा होगा, लग गया है। अभी इसमें छोटे वाले जो होल्डर्स हैं, जब वायरिंग यहाँ पर हुकअप हो जाएगी उसके बाद ओ एच ई वैन से जब वायरिंग को फाइनल किया जाता है तो फिर जो होल्डर होता है मेन जिसके अंदर कॉन्टैक्ट वायर लगता है और सारी फिटिंग, वो फिर सारे कार्य किए जाएंगे यहाँ पर। और मार्च 2022, 31 मार्च 2022 तक लक्ष्य रखा है कंपनी ने कि रेल विद्युतीकरण के कार्य इज्जत नगर मंडल में हमारे एन ई आर जोन में ये जो सेक्शन है भोजीपुरा काठगोदाम का, ये पूरी तरह से इलेक्ट्रीफाइड हो जाए ताकि फिर जो रेलगाड़ियों का संचालन है इस रूट पर वो विद्युत लोको से शुरू हो सके। उसकी कवायद चल रही है। पॉल्यूशन फ्री और तेज़ गति से सुरक्षित यातायात भारतीय रेलवे का जो लक्ष्य है।
साफ़ सुथरी एनर्जी से चलेगा तो पोल्यूशन नहीं होगा। डीजल से भी प्रदूषण बहुत होता है, कॉस्टिंग भी ज़्यादा आती है, उसकी जो ऑपरेशनल कॉस्ट है ट्रेन चलाने की वो अधिक रहती है लागत। तो ये सारी चीज़ों में रेलवे को भी फ़ायदा होगा, यात्रियों को भी सुविधा मिलेगी। और हो सकता है जब रूट इलेक्ट्रीफाइड हो जाए, चूँकि लोको की शंटिंग की रिवर्सल की प्रॉब्लम रहती है काठगोदाम पे या हल्द्वानी में, चूँकि ढाल काफ़ी है तो संभव नहीं हो पाता। हो सकता है जब ये रूट इलेक्ट्रीफाइड हो जाए तो कम से कम जो यात्री गाड़ियाँ अभी लालकुआं तक आती हैं, वहाँ से शुरू होती हैं, तो मेमू ट्रेन्स अगर आ जाएंगी तो उनको हल्द्वानी तक चलाया जा सकता है या काठगोदाम तक भी चलाया जा सकता है भविष्य में। तो ये था एक छोटा सा अपडेट।